नमस्कार, Channel 1 में आपका स्वागत है। मैं हूं अमित अजरावत। अक्सर हम रियासत जम्मू कश्मीर में जम्मू खित्ते के साथ भेदभाव की खबरें जो है वो सुनते आते रहते हैं और एक बार फिर जम्मू के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन है वो हुई है और इस बार वो हुई है नेशनल हेल्थ मिशन के जो कर्मचारी हैं उनके साथ। आपको बता दें कि लगातार नेशनल हेल्थ मिशन के जो कर्मचारी थे वो हड़ताल पर थे। लगातार वो एक भूख हड़ताल उनकी जारी थी। फिर उसके बाद एक आतंकी हमला होता है कश्मीर में, जिसमें हमारे कई सीआरपीएफ जवान शहीद हो जाते हैं। उसके बाद जो प्रशासन है, राज्यपाल प्रशासन, उन कर्मचारियों से ये एक वादा करता है कि आप इस वक्त देश के साथ खड़े होइए, क्योंकि इस वक्त माहौल जो है वो एक देश में पूरा गमगीन बना हुआ है और जो भी आपके साथ वादे हैं, जो भी आपके साथ जो आपकी जो मांग है वो हम उन्हें पूरी करेंगे। इस तरह का आश्वासन दे के कर्मचारी जब उन्हें उन्होंने अपना जो हड़ताल है वो ख़त्म की और अपनी जो नौकरियां हैं उन पर जाने के लिए वो राज़ी हुए। लेकिन अभी भी कुछ ऐसे कर्मचारी हैं जिनको टर्मिनेट किया गया, ना तो उन्हें अभी नौकरी पर जाने के लिए फिर से रिवोक किए गए उनके ऑर्डर्स और ना ही उनकी मांगें जो है वो पूरी की गई हैं। इस वक्त मेरे साथ वही कर्मचारी हैं, उनके अध्यक्ष भी हैं एनएचएम यूनियन के, जो जो खुद हड़ताल पर भी बैठे थे, रोहित जी। जी रोहित जी, नमस्कार। पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, क्या मसला है, क्या हुआ? थोड़ा सा पहले तो विस्तार में थोड़ा सा बताइए आप, डिटेल में, इन शॉर्ट।
देखिए, सबसे पहले तो जो दिन पीछे गए हैं उसमें हमारी 35 दिन स्ट्राइक चली थी। वो स्ट्राइक हमारी 14 जनवरी से लेके 17 फरवरी तक चली, 35 दिन हमारी स्ट्राइक चली। और 17 तारीख को हमें गवर्नर साहब का फ़ोन आता है और गवर्नर साहब उस फ़ोन में ये कहते हैं कि देश अभी संकट में है, पुलवामा अटैक हुआ है, आप अभी प्रोटेस्ट को यहीं पे समाप्त कीजिए, उठा लीजिए, तो उसके बाद मैं मार्च के पहले हफ्ते आपको बुलाऊंगा और मीटिंग आपकी करवाऊंगा और मीटिंग में आपकी जो जायज़ डिमांडें हैं उनको मतलब कि अच्छे से सुना जाएगा और उसको पूरी किया जाएगा। लेकिन जितने हमने बोला जो टर्मिनेट एम्प्लॉयज़ हुए हैं उनका क्या होगा, वो कह रहे हैं मैं सब रिवोक मतलब ये हो जाएंगे वो एम्प्लॉयज़, आप घबराइए मत, वो सारे रिवोक होंगे। लेकिन उसके बाद भी हम जब सस्पेंड करते हैं कॉल, उसके बाद भी टर्मिनेट का सिलसिला चलता रहता है। और ये मतलब उसके बाद तो ऐसा हुआ कि बीच में मतलब चूज़ कर करके उन्होंने एम्प्लॉयज़ को टर्मिनेट किया। और इसमें 372 हमारे जम्मू के थे और 41 हमारे कश्मीर के थे। और 41 जो कश्मीर के थे वो उन सबको रिवोक किया गया हफ्ते के अंदर अंदर, और जो जम्मू डिवीज़न के थे उनको अभी तक अभी तक उन एम्प्लॉयज़ को दर बदर हो रहे हैं, उनको रिवोक नहीं किया गया।
पहले आप मेरे को ये दिखाएंगे जो टर्मिनेशन ऑर्डर्स आपको आए थे, आप अपना खुद का एक दिखा दीजिए जिस तरह से, क्योंकि हम दर्शकों को बता देते हैं कि इनको जो ये लेटर्स हैं।
ये टर्मिनेशन ऑर्डर है और 17 को हम कॉल सस्पेंड करते हैं और 17 को ही हमारे टर्मिनेशन ऑर्डर निकाले जाते हैं।
ठीक है, यानी कि सत्रह तारीख को ये इन लोगों को बोला जाता है कि आप अपनी जो हड़ताल है उसे स्थगित कीजिए और उस ही दिन इनको जो है वो टर्मिनेशन ऑर्डर भी दिए जाते हैं कि आपको टर्मिनेट कर दिया गया है, आपने अपनी जो वायलेशन है जो वो किए हैं। और तीन सौ बहत्तर इसमें कश्मीर जम्मू डिवीज़न से हैं और इकतालीस कश्मीर डिवीज़न से हैं। लेकिन सवाल ये है कि इसमें तो सारे पूरी रियासत में ही एनएचएम कर्मचारी जो थे वो पूरी रियासत में ही हड़ताल पर थे, तो फिर इकतालीस ही क्यों, महज इकतालीस वहाँ से और तीन सौ बहत्तर जम्मू से, ये ऐसा क्यों?
देखिए, एमडी साहब ने अब जो कल परसों लेटर निकाला है उसमें लिखा गया है कि अनऑथराइज इन्होंने मतलब एब्सेंट थे, लेकिन मैं एमडी साहब को ये बोलना चाहता हूँ, एब्सेंट तो फिर साढ़े आठ हज़ार थे, साढ़े आठ हज़ार एम्प्लॉयज़ को क्यों नहीं किया गया, बीस से चूज करके ही क्यों किया गया ये चीज़।
हम्म, जिसमें टोटल
और देखा जाए तो ये ऑर्डर सत्रह तारीख को जो निकला है साढ़े नौ बजे, जो मेरे को सूचना मिली है साढ़े नौ बजे ये ऑर्डर टाइप हुआ है रात को।
साढ़े नौ बजे रात को। अच्छा।
और ऐसी क्या नौबत थी कि संडे को इनको टर्मिनेशन ऑर्डर निकालने पड़े, क्योंकि हम लोगों ने वायरलेस मैसेज भी किया था यहाँ से और उसकी कॉपी है हमारे पास वायरलेस मैसेज की, और वो वायरलेस मैसेज हर डिवकॉम को किया गया, लेकिन उसके बावजूद भी कई इलाके ऐसे हैं जैसे किश्तवाड़ हो गया, कठुआ हो गया, इन्होंने ज्वाइन किया, वहाँ नौकरी की, लेकिन उसके बाद इनके 24 घंटे के बाद टर्मिनेट ऑर्डर निकाले जाते हैं।
तो क्या जब मतलब जिस दिन आपको ये कॉल आती है प्रशासन की तरफ से कि इस वक्त माहौल जो है वो गमगीन है, एक बड़ा आतंकी हमला हुआ था, हमारे जवान शहीद हो गए थे, फिर आपको एक आश्वासन दिया गया, शायद आपके साथ रविंदर रैना जो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं वो भी आपसे मिले थे, कई खबरें भी सामने आई थी और उन्होंने भी आपको एक आश्वासन दिया था। तो आखिर इस दौरान क्या हुआ, जो हड़ताल आपकी चलती रही उस दौरान क्या हुआ, उसके बाद ऐसा अचानक क्या हो गया कि आपके जो ऑर्डर्स हैं वो रिवोक नहीं किए गए कश्मीर में भी, लेकिन कश्मीर में वो उनको फिर से बहाल कर दिया गया, ऐसा क्या मतलब क्या वजह रही इस तरह?
देखिए सर, जिस दिन हमारी स्ट्राइक ऑफ हुई है वहाँ पे हंगर स्ट्राइक पे बैठे हुए थे और वो हंगर स्ट्राइक तोड़वाने के लिए गवर्नर साहब ने उन्होंने कहा कि मैं यहाँ से अपने कुछ दो आदमी भेजूँगा। तो उन्होंने उन दो आदमियों के रूप में भेजा कविंदर गुप्ता जी को और रविंदर रैना जी को। हमने उन्हीं के ऑर्डर पे, उन्हीं के आश्वासन पे हमने अपनी स्ट्राइक ऑफ की, अपनी हंगर स्ट्राइक तोड़ी। उन्होंने एक बड़ी, बहुत बड़ी बात बोली कि देश हित के लिए आप अपनी स्ट्राइक उठा लो, तो देश हित से इम्पोर्टेंट कुछ नहीं है इस दुनिया में। तो हमने एक, एक सेकंड में अपनी स्ट्राइक ऑफ कर दी।
और आपको पता है कि उस टाइम पे कर्फ्यू लगा हुआ था, पूरे जम्मू में कर्फ्यू था, कहीं गाड़ियाँ नहीं चल रही थी, हम ड्यूटीज़ ज्वाइन नहीं कर सकते थे। जैसे जो जो जम्मू से जिन्होंने डोडा जाना था, भद्रवाह जाना था, किश्तवाड़ जाना था, बनी जाना था, वो कर्फ्यू में नहीं जा सकते थे। लेकिन फिर भी लोग गए, फिर भी लोगों ने स्पेशली अपनी गाड़ियाँ करके किसी तरह भी उन्होंने अपनी ड्यूटीज़ ज्वाइन करने की कोशिश की। मैं अपनी बात बताता हूँ कि मैं स्पेशली बनी गया ड्यूटी ज्वाइन करने के लिए, मैंने ड्यूटी ज्वाइन की, बीएमओ साहब ने हमें अलो किया ज्वाइन करने के लिए, हमें साइन करके दिया उन्होंने कि आपको बिल्कुल है, मेरे पास लेटर पड़ा हुआ, उन्होंने पहले दिन अलो किया, लेकिन दूसरे दिन जब हम ड्यूटी देने उसके बाद ही आप अपनी ड्यूटी ज्वाइन कर पाएंगे, उससे पहले नहीं।
आपके पास वो लेटर्स हैं?
और मैं आपको एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ, जम्मू में ये कोई पहली स्ट्राइक नहीं हुई, हज़ारों स्ट्राइक्स होती आई हैं। ऐसा आज तक हमने कभी नहीं देखा कि स्ट्राइक के दौरान में एम्प्लॉयज़ को टर्मिनेट किया जाता है और उसके बाद उनको इतना हरास किया जाता है कि वो लोग सड़कों पे आ जाते हैं। आज मैं आपको बता देता हूँ, हमारी एम्प्लॉयज़ की इतनी बुरी हालत है कि हमारे पास पैसा नहीं रहा है, हमारे पास घर चलाने के लिए पैसे नहीं हैं, हम बिल्कुल Road पे आ चुके हैं। ये ये डेमोक्रेसी में अगर हम अपनी बात स्ट्राइक के थ्रू या बोलने का अगर करते हैं, जुल्म करते हैं, तो इसका मतलब हमने जुल्म किया है।
जाहिर सी बात है। और दूसरा ये है कि सवाल, जी सर, आपका क्या नाम है?
डॉक्टर प्रदीप केसर।
डॉक्टर साहब, हमें ये बताइए कि जिस तरह से आपके साथी ने हमें एक चीज़ कही, और दूसरा ये कि अब BJP की तरफ से चलिए वो तो एक अपना वोट बैंक के लिए आप, आपके पास आए, लेकिन अगर गवर्नर महोदय चाहते तो वो कोई अपने प्रशासन की तरफ से कुछ लोग आपके पास आते, लेकिन BJP की तरफ से लोग आना ये एक तरह से वोट बैंक को फिर तो वही बात होगी कि अपने बंदे हैं, इस तरह से वो एलिगेशन लगेंगे ना उन पर।
बिल्कुल एलिगेशन तो उन पर लगेंगे, एलिगेशन उन पर लग सकते हैं, लेकिन इन लोगों ने जब इन्होंने <clears throat> Ravinder Ravinder Raina जी ने हमें ये कहा था कि जो बीच में वो बातें हमारे आ, मतलब जो फ़ोन करते थे, फ़ोन पे स्पीकर ऑन रखते थे, तो वो बताते थे कि गवर्नर साहब ने ऐसे बोला, गवर्नर साहब के जो एडवाइज़र हैं उन्होंने ऐसे बोला, तो वो सब चलता रहा। तो अब हाल ही में गवर्नर साहब ने कल कल या परसों कुछ ऐसा बोला है कि मुझे वो याद है। अब देखते हैं उसमें क्या वो क्या करने वाले हैं, बस उसी का इंतज़ार कर रहे हैं।
लेकिन आपको नहीं लगता कि इकतालीस लोग जो कश्मीर में रिवोक कर दिया गया, जम्मू में अक्सर ये हम खबरें तो सुनते ही रहते हैं ना, कभी पीएससी पीएससी अक्सर विवादों में रहता है यहाँ पर कि पीएससी पिक एंड चूज़ वाला वहाँ पर भी सिस्टम है, अब इसमें भी एनएचएम में भी पिक एंड चूज़ वाला सिस्टम हो गया, जबकि तीन सौ बहत्तर यहाँ से लिए जाते हैं, इकतालीस वहाँ से लिए जाते हैं, लेकिन उन इकतालीस को फिर से रिवोक कर दिया जाता है। आपके पास वो लेटर्स तो हो गए, उन लोगों के नाम तो होंगे।
हमारे पास तो हाँ बिल्कुल सबके सबके है। सवाल तो यही है हमारे पास यही है कि अगर आठ हज़ार या साढ़े आठ हज़ार मुलाजिम हमारा स्ट्राइक पे था तो हमें क्यों मतलब चूज़ किया गया? अगर नहीं इनको रखना है, एन एच एम ख़त्म करना है तो ख़त्म कर दें, लेकिन पिक एंड चूज़ करके थोड़ा ये भी, ये हमारे लिए ये सवाल है इनको प्रशासन को।
क्योंकि अब एक सवाल एक सवाल तो ये भी अ, मैं आपसे पूछना चाहूँगा सर, क्या नाम आपका?
राजेंद्र शर्मा मेरा नाम।
राजेंद्र जी, मैं एक चीज़ आपसे भी पूछना चाहूँगा कि जिस तरह से जब आप लोगों को इन लोगों ने लगाया था तो आपको कितने साल हो गए अभी अ, इस महकमे में जॉब करते?
देखो सर, मैं दो हज़ार दस से लगा हूँ अपने नौ साल हो गए।
तो मतलब करीब नौ साल हो गए। अब जब आपको लगाया गया था तो आपके साथ एक कुछ वादा इन्होंने भी किया होगा, आपने भी कुछ इनसे वादा किया होगा, ठीक है जी हम इस तरह से नहीं करेंगे। अगर तो हो कि आपको दो साल या एक साल के लिए लगाएं, अब नौ साल जिस आदमी ने यहाँ दे दिए तो वो क्या करेगा आगे, उसका फ्यूचर क्या रहेगा? ये तो जाहिर सी बात है ना।
फ्यूचर हमारा बिल्कुल डार्क है जो हम इस मिशन में लगे हुए हैं। आज तक हमारा कईयों के तो अठारह से बीस साल भी हो गए हैं इसमें सर्विस करते हुए। अब हमें ये है कि अगर स्टेट में हम काम कर रहे हैं तो बनता तो स्टेट का ही है मुद्दा, जो स्टेट का है कि हमें रेगुलाइज करना या हमें इक्वल पे वर्क देना। बाकी रही बात पिछले साल की, मैं आपको बता देता हूँ कि जब सरकार थी तो हमारे बाली भगत जी हमारे उस वक्त हेल्थ Minister थे, तो उस टाइम उन्होंने असेंबली में चला चला के बोला था कि हम इनको फेस मैनर में रेगुलाइज करेंगे। तो उसमें उन्होंने एक फ़ाइल जो है मूव की थी, फाइनेंस डिपार्टमेंट में पड़ी थी, उसमें एक हज़ार एक हज़ार बीस एम्प्लाई जो थे उसमें डाले गए थे। तो फेस मैनर के लिए हम एग्री हुए थे। वही फेस मैनर के पीछे हमने ये स्ट्राइक भी इनको अल्टीमेटम दिया, पहले एक महीने का गवर्नमेंट को टाइम दिया कि हमारी जो जेन्युइन डिमांड्स हैं उन पर गौर कीजिए, उनको इम्प्लीमेंट कीजिए। हम सड़कों पे आने के लिए राज़ी नहीं हैं, क्योंकि हमारा पेशेंट जो है बहुत ज़्यादा हरास होते हैं, बेचारे दूर दराज इलाकों में यही लोग जो है फैसिलिटी देते हैं, तो वो हम सड़कों पे आने के लिए राज़ी नहीं थे। लेकिन ये गवर्नमेंट का जो रुपया रहा हमारी तरफ वो अच्छा नहीं रहा।
वही है जी, ये तो मैं भी जाहिर सी बात है, मैं भी आपको बता दूं कि मैंने खुद इस चीज़ को कवर किया था और बाली भगत का बयान आज भी मुझे याद है, मैं खुद उनसे पूछ रहा था और उन्होंने कहा था कि जो एम्प्लॉयज़ जाते हैं जाएं, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता और स्वास्थ्य विभाग को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन सवाल ये है कि सत्तर के प्रतिशत के करीब आपके जो लोग हैं इस स्वास्थ्य महकमे को संभालते हैं, इस तरह से ही जो आंकड़ा इनकी तरफ से आता है वही है।
देखिए सर, मैं आपको अभी एक चीज़ बताना चाहता हूँ। अभी एक पीएससी की लिस्ट निकली थी, उसमें 800 एम्प्लॉयज़ मेडिकल ऑफिसर लगाए गए थे, एमबीबीएस डॉक्टर। आपको जान के हैरानगी होगी कि उस 800 में सिर्फ 100 ही ज्वाइन कर पाए हैं, बाकी किसी ने ज्वाइन नहीं किया, क्योंकि वो ऐसे एरियाज़ में डिप्यूट किए गए जहाँ पे हम काम कर रहे हैं और उन्होंने उस एरियाज़ में ज्वाइन करना ही प्रेफर नहीं किया, उन्होंने बिल्कुल नहीं किया।
हम्म, जी। ज्वाइन नहीं किया।
मैं आपको एक इंसिडेंट बताता हूँ, मेरे बनी में एक मेडिकल ऑफिसर लगे थे उसी पीएससी में, उन्होंने 10-15 दिन के बाद उन्होंने सुसाइड कर लिया, आर एस पुरा से थे। हम ऐसे एरियाज़ में रहते हैं जहाँ पे लोग 10 दिन के लिए ड्यूटी नहीं दे पाते, हम वहाँ पे 10-10 साल से ड्यूटीज़ दे रहे हैं और उन्हीं ड्यूटीज़ पे के बेसिस पे हम क्या मांग रहे थे, इक्वल वर्क इक्वल पे और रेगुलाइजेशन, और इन्होंने हमें क्या दिया, टर्मिनेशन। और उसी चीज़ को लेकर हम यहाँ पे आज दरबदर हो चुके हैं। गवर्नर साहब से हमें उम्मीद थी, कह रहे थे कि गवर्नर रूल में आप स्ट्राइक नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आरईटी टीचर्स ने भी गवर्नर टाइम पे ही उन्होंने स्ट्राइक की थी।
हर कोई कर रहा है, ये तो अपना एक अधिकार है, आप कर करें अपने हक के लिए, आप लोकतंत्र है, इसमें आप कर सकते हैं।
बिल्कुल।
आपके पास लिस्ट होगी वो आप जो दिखा रहे थे टर्मिनेशन की कुछ लिस्ट वगैरह, आप मुझे थोड़ा सा दिखाइए, हम भी वो भी दिखा देते हैं।
क्योंकि एक बड़ा एक अचंभित करने वाला एक समस्या है इन लोगों को। ये मैं आपको दिखाता हूँ कि जो जिन लोगों को टर्मिनेट, ये टर्मिनेटर टर्मिनेट करने की है, ये जिस तरह से District वाइज किया गया है सांबा से, फिर उसके बाद टोटल नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ ग्यारह यहाँ से।
टोटल कितने हैं और कितने एम्प्लॉय टर्मिनेट हुए हैं?
हम्म। जी, टोटल चार सौ पचानवे हैं जम्मू से और छः को यहाँ से इन्होंने किया।
जी।
ठीक है, उसके बाद ग्यारह को किया सांबा से, फिर उसके बाद चौदह कठुआ से किया गया, नौ को राजौरी राजौरी से, फिर पुंछ से किए गए, फिर रियासी से पैंसठ किए गए, उधमपुर से छः किए गए, किश्तवाड़ से दो सौ दो किए गए और डोडा से इक्यावन किए गए। इसमें कश्मीर का नहीं है, लेकिन जो इनके मुताबिक है कश्मीर में इकतालीस है।
कश्मीर का मैं बताता हूँ, बांडीपुरा से सात लोगों को टर्मिनेट किया गया, कुपवाड़ा से दस लोगों को टर्मिनेट किया गया, श्रीनगर से दस लोगों को टर्मिनेट किया गया और लेह से चौदह, ये टोटल हो गए इकतालीस।
हम्म। जी।
इनको हफ्ते दो हफ्ते के अंदर रिवोक किया गया।
सभी को ये मतलब आप एक तरह से ये आपका आरोप भी होगा प्रशासन पे, ये आप जो कह रहे हो ये सही है बिल्कुल।
हाँ जी। देखिए सर, मुझे कहीं ना कहीं ये भी लगता है कि वो यूनियन तोड़ने के लिए उनको रिवोक किया है क्योंकि इनकी आपस में ना बने। लेकिन आपके मीडिया के माध्यम से ये मैं बताना चाहता हूँ, वो भी हमारे भाई बहन हैं, हम कभी नहीं अलग हो सकते। हम पहले भी एक थे, अब भी एक हैं, लेकिन जैसे वहाँ पे टर्मिनेट वालों को रिवोक किया गया वैसे यहाँ भी होने चाहिए।
जाहिर सी बात है कि जब विभाग अगर सभी लोग गुनहगार हैं तो उन सभी को आपको सज़ा देनी होगी, लेकिन अब आपने सज़ा दी कुछ लोगों को, चुनिंदा लोगों को, और वो भी चुन चुन कर आपने टर्मिनेट किया जो लोग शायद इस एजिटेशन को आगे लेके जा रहे थे। आप में से कौन कौन लोग इसमें से जो टर्मिनेशन वाले, एक तो आप हो, आप सभी, मतलब आप चार के चार लोग, छः टोटल हैं जम्मू से, तो चार आप हो तो दो आपके, ठीक है।
हम सभी सभी टर्मिनेट जी। नहीं, मैं कठुआ से हूँ आप अलग
ये अलग अलग
अच्छा आप, अच्छा आप अलग अलग District से हो, जिसमें से जम्मू से आप हो,
District से
हाँ जी।
यानी कि छः जम्मू से हैं और मेन जो लीडिंग जो फेस थे, जो चेहरे थे, जिन लोगों ने आपके, आप भी भूख हड़ताल पर बैठे थे।
मैं फास्ट टू डेथ पे बैठा हुआ था, कॉल भी मुझे ही आया गवर्नर साहब का, और गवर्नर साहब ने मतलब उस टाइम पे आश्वासन जो दिया था, हमने सोच लिया कि गवर्नर साहब बहुत अच्छे हैं, हमें कभी धोखा नहीं मिलेगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन अब आज भी हम मानते हैं कि गवर्नर साहब अच्छे हैं, लेकिन बीच में क्या चीज़ ऐसी आ रही है जिसके कारण अभी तक दो महीने हो गए हैं हमारे रिवोक नहीं हुए।
इस चीज़ से, इस चीज़ से एक बात निकल कर जो समझ के सामने निकल के आती है वो ये आती है, शायद आप कहीं ना कहीं राजनीति के शिकार जो हैं वो आप हो चुके हैं। आप सब जो, जो लोग, जिन लोगों को टर्मिनेट किया गया, आप लोग राजनीति के शिकार हुए हैं। वहाँ से अगर रविंदर रैना कहते हैं, क्योंकि उनको भी अपना वोट बैंक देखना है, भारतीय जनता पार्टी ऑब्वियसली बात अपना वोट बैंक देखेगी। आप लोगों के जो साढ़े आठ आठ हज़ार जो लोग हैं उनमें से परिवारों के वोट होंगे, सब हर किसी का वोट होगा, तो जाहिर सी बात है आप भी चाहोगे कि ठीक है अगर कोई अच्छी सरकार आती है तो हमारे वोट से हर मुलाजिम का भी तो हक है, जो वोट तो आपका भी है। लेकिन इसमें इसके बीच भेदभाव हो गया, डिस्क्रिमिनेशन हो गई, या आप जिस तरह से कह रहे हो कि आपकी यूनियन को एक तरह से ब्रेक करने की जो कोशिश है वो की गई है, लेकिन इसमें भेदभाव सामने नज़र आ रहा है कि तीन सौ बहत्तर पहले तो करते हैं आप, फिर इकतालीस कश्मीर से महज, वो भी लद्दाख के चौदह लोग लद्दाख के आप लेते हैं, लेकिन और इकतालीस को फिर आप रिवोक कर देते हैं, जम्मू वाले फिर से वैसे के वैसे। को, कोई इस District, इस डिवीज़न से किसी District के किसी को रिवोक किया गया है दोबारा, किसी को ऑर्डर?
देखिए, सांबा के रिवोक हुए हैं, लेकिन सांबा के रिवोक होने के बाद भी हमें कहीं ना कहीं ये लगता है, कहीं ना कहीं ये लगता है कि ये लोग चाहते नहीं थे कि सांबा के रिवोक हों। कहीं
किस, क्या मतलब ये क्या वजह है?
मतलब ये वजह ये लगती है कि जम्मू डिवीज़न के साथ पता नहीं क्या ऐसा, मतलब कि उनको ये, मतलब क्या ऐसी मतलब कि वो खुंदक निकाल रहे हैं, मुझे ये नहीं पता लगता। लेकिन इस टाइम पे मैं मीडिया के माध्यम से इतना ही बोलना चाहता हूँ कि हम इस टाइम पे इतने दुखी हो गए हैं, ऐसा ना हो कि कोई एम्प्लॉय ऐसा स्टेप उठा ले जैसा अभी कल परसों सुनने में आया।
जी जी, एक पीएचडी कल के बाद।
अगर ऐसा स्टेप उठा लेगा ना तो हम मतलब कि उसको मतलब कि ऐसे मतलब घबराएगा हमारा दिल कि ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन ना आप अपने आप को कभी माफ़ कर पाएंगे, ना हम लोग माफ़ कर पाएंगे कभी।
जी जी जी, जाहिर सी बात है। सर, कितने, कितने महीने हो गए आपको अब नौकरी से घर बैठे हुए, और दूसरा ये आप इसके लिए घूम रहे हैं ना, एक एक, एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह, तीसरी जगह, ऑब्वियस सी बात है खर्चा भी हो रहा है, घर भी चलाना है, सैलरी भी तो बंद, कितने महीने से सैलरी बंद?
चौदह से चौदह जनवरी से हम स्ट्राइक पे हैं और सत्रह को हमारे जो इसके टर्मिनेशन के ऑर्डर्स निकलते हैं, तो उसके बाद हमें तीन महीने तो लगभग तीन महीने तो हो गए हैं। तीन महीने से हम बिना पैसे के हैं। और कई बार ऐसा भी होता है कि अब जैसा बुरा लगता है कि टर्मिनेटेड हैं, जॉब पे नहीं हैं, तो खाना भी नहीं खाते, कई बार रात रात भर बिना खाए सो जाते हैं। तो दुख तो बहुत होता है इन लोगों का, मतलब कि इस एडमिनिस्ट्रेशन ऐसी ऐसा बिहेव कर रही है।
तो फिर घर पर भी अपनी फैमिली को भी आप जवाबदेही बनती है आपकी, वो भी पूछते होंगे कि आखिर क्या वजह है, कितने इतनी देर से आप बैठे हो घर पे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि घर चलाना आज के टाइम पे एक इकोनॉमिक जो कंडीशन है, इकोनॉमिकली आपको एक बड़ा एक सहयोग मिलता है ना, हर कोई अगर पैसे का आ रहे हैं घर से, हर कोई नौकरी करता है तो एक सहयोग मिलता है। घर से कितना उस समय आपको कितने डिमोरलाइजेशन जो है वो?
ये सबको पता है, ये प्रशासन को सब पता है कि हम कैसे कैसे हम जी रहे हैं, कितनी उन्होंने हमारे हमें तनख्वाह वो दे रहे हैं, मतलब हमारे काम के हिसाब से कितनी उनकी तनख्वाह है हमारी, मतलब उसके बाद वो नहीं दे रहे हैं, उनको भी पता है कि हम कैसे जी रहे हैं, कैसे हम अपना टाइम पास कर रहे हैं, ये उनको बखूबी पता है, प्रशासन को पता है।
डॉक्टर साहब, आप बनी से हो, एक ऐसा एरिया, फार फ्लंग एरिया, जहाँ पर हम लोग भी अगर जाते हैं तो हम भी फिर पूरा एक हफ़्ता लगा के, क्योंकि हमें पता अगर ज़्यादा टाइम देंगे तो तभी स्टोरी हो पाएगी, एक दिन तो लग जाता है जाने जाने में। ऐसे एरियाज़ में मोस्टली हम शहरों में देखते हैं वहाँ डॉक्टर्स की कमी है, वहाँ डॉक्टर्स की इतनी किल्लत है, 600-700 अक्सर आता रहता है लिस्ट की 600 डॉक्टर्स की कमी है, 800 डॉक्टर्स की कमी है, और फार फ्लंग एरियाज़ में तो डॉक्टर्स होते नहीं हैं। कई बार खबरें आती हैं लोगों की डेथ हो गई, किसी महिला की डेथ हो गई, किसी बच्चे की डेथ हो गई। कितना अभी कितना इस पे एक असर जो है स्वास्थ्य विभाग पे पड़ा हुआ है, आप लोगों के जो लोग अभी टर्मिनेट किए गए हैं या पिछले कई समय से लोग नौकरी पर नहीं जा रहे थे, कितना फ़र्क पड़ा था, कितना असर पड़ा था?
देखिए सर, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जिस जिस पीएचसी में मैं इंचार्ज हूँ, स्ट्राइक के दौरान तो हम स्ट्राइक पे थे, उस समय तो कोई डॉक्टर था ही नहीं, लेकिन जब से स्ट्राइक ख़त्म हुई है तब से लेके आज तक जब से हमें टर्मिनेट किया गया है, हमारी जगह कोई और दूसरा डॉक्टर भी नहीं आया है। वो पीएचसी टोटली तीन चार महीने से विदाउट डॉक्टर ही चल रही है, वहाँ पे कोई डॉक्टर नहीं है। स्ट्राइक के दौरान में हमें बोला जाता था, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन हमें बोलती थी कि आपके स्ट्राइक करने से वहाँ के लोग जो हैं सफ़र कर रहे हैं, पेशेंट सफ़र कर रहे हैं। तो अब तो हमारी स्ट्राइक ख़त्म हो गई है, अब भी तो सफ़र कर रहे हैं ना,
तो अभी भी वहाँ पर आपके अलावा किसी की कोई या किसी को भेजा हुआ है, वो जाते नहीं हैं, ऐसा कुछ?
कोई नहीं है, बिल्कुल नहीं, वहाँ ऐसा कोई नहीं है। वहाँ कोई जहाँ जहाँ पे टर्मिनेशंस हुई हैं वहाँ पे कोई डॉक्टर नहीं है। सिर्फ बनी की बात नहीं है, पूरे ओवरऑल जम्मू में जहाँ पे डोडा, भद्रवाह, किश्तवाड़ जितने फार फ्लॉन्ग एरियाज़ हैं वहाँ पे वो सारे पीएचसी, वो सारे हॉस्पिटल्स विदाउट डॉक्टर ही चल रहे हैं, वहाँ पे कोई डॉक्टर नहीं है। और मेरा एरिया ऐसा है कि वहाँ पे तो गाड़ी भी नहीं जाती है, वहाँ पे चार चार घंटे पैदल चल के जाना पड़ता है और पेशेंट सफ़र करते हैं। और हमें भी बुरा लगता है इस चीज़ के लिए कि पेशेंट सफ़र कर रहे हैं, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन कहीं सोई है या सुनना नहीं चाहती, या हमारे साथ ऐसी क्या, मुझे समझ नहीं आती कि ऐसी क्या ज़िद निकाल रहे हैं एडमिनिस्ट्रेशन वाले, वो चीज़ आज तक हमें समझ नहीं आई।
रोहित जी ये बताइए अब थोड़ा सा मुझे कि ये राजनीति का शिकार हुए हो आप लोग या फिर कहीं नौकरशाही का शिकार हो गए का, या होता है ना कि बड़े ऑफिसर जो होते हैं, बड़े अधिकारी जो बैठे हैं, जो सेक्रेटरी लेवल पे हैं या आपसे ऊपर जो डायरेक्टर लेवल पे हैं, उनका शिकार हुए हैं, क्या वजह, क्या आपको क्या वजह लगती है इसमें?
देखिए सर, मुझे तो कहीं ना कहीं ये वजह लगती है कि जैसे सुनने में आता है कि वो आपसे मतलब खफा हैं इस बात को लेके कि आपने कुछ ऐसी बात उनको बोली है, उनकी इंसल्ट की है किसी बात को लेके, लेकिन हमारे किसी एम्प्लॉयज़ ने मुझे नहीं लगता कि उनकी कहीं भी हमने इंसल्ट की है।
एडमिनिस्ट्रेशन अपने अपने हायर ऑफिशियल्स।
हाँ जी, हमने किसी की इंसल्ट नहीं की है। हो सकता है कभी किसी के मुंह से अगर निकल भी गया है, कम से कम बड़ों का काम होता है उसे माफ़ करना। कम से कम आप कितना हरास करेंगे? आप क्या उस दिन का वेट कर रहे हैं कि जब कोई एम्प्लॉय मतलब कि गलत साइड चला जाए, उस चीज़ का वेट करना है आप?
खुदा ना खास्ता हो जाता है जब फ्रस्ट्रेशन होती है तो एक अभी PHE के जो कर्मचारी थे उन्होंने खुद को सुसाइड कर लिया।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। तो मैं चाहता हूँ कि जो उसने किया है वो दोबारा ना मतलब कि एनआरएचएम के रूप में ऐसा दोहराया जाए, दोहरो जाए।
हम्म।
तो मैं यही अपील करता हूँ, कम से कम हरास की अमेंट जितनी हो गई है, जितना कुछ हो गया है, आप मान लीजिए कि हमें अब माफ़ करना चाहिए उन्हें, क्योंकि आप बड़े हैं, बड़े होने का फ़र्ज उनको अदा करना चाहिए। क्योंकि अब हमें अगर डिमांड को लेके देखें तो डिमांड तो हमारी रिटर्न एग्रीमेंट हुआ है, बाली भगत साहब ने असेंबली में बोला।
बाली भगत साहब, मैं वही अभी आने वाला था बाली भगत साहब के। बाली भगत साहब ने तो एक तरह से आपके साथ जो मजाक होता है ना, वो बद्दे से भद्दा मजाक आपके साथ किया। उन्होंने खुद कहा था कि हम एक एक हज़ार, वो आज भी खबर अगर हम गूगल में भी सर्च करें तो वो आ जाती है। और उस समय का मुझे याद है बाली भगत जी की जो बातें थी, उन्होंने कहा था कि हम एक एक हज़ार करके इन लोगों को जो इनको परमानेंट है, जो भी इनकी मा-, मांगे हैं वो हम इन्हें पूरा करेंगे।
देखिए सर, ये चीज़ तो रिटर्न एग्रीमेंट में भी है हमारे साथ, उसमें इन्होंने कमेटी बनाई, तीन साल से कमेटी बन रही है, लेकिन उस कमेटी के लिए अगर हमने इनको पूछना चाहा, क्योंकि इस प्रोटेस्ट में हमने पूछा कि तीन साल में अभी तक रेगुलाइजेशन की फ़ाइल जो फाइनेंस डिपार्टमेंट में गई है वो कहाँ रह गई है, क्यों नहीं रेगुलर हो रहे हम, क्योंकि उन्होंने कहा था फेस मैनर में करेंगे, वो भी नहीं हुआ।
हम्म जी। जी। हम्म।
उसको लेके हमने प्रोटेस्ट शुरू किया था, लेकिन डिमांड को लेके हम गलत नहीं हैं। अगर किसी से कोई बात निकली भी है, बच्चे हैं, बच्चों से मतलब जो गलतियाँ होती हैं इनको माफ़ करना चाहिए। इसमें कौन सी हमने गलती कर दी? क्योंकि अगर ये बोलेंगे कि एक्सेंशियल सर्विस है, वहाँ पेशेंट सफ़र कर रहा था, लेकिन हमारे से पहले भी गवर्नर रूल में साठ दिन प्रोटेस्ट चला एक्सेंशियल सर्विस वालों का, उन पे क्यों नहीं कुछ हुआ और हमारे पे क्यों हुआ?
जी।
हमारे पे क्यों भेदभाव होता है? हमारे साथ संडे गस्टर्ड साढ़े चार बजे तक बिठाना, अभी की वोरा साहब ने बोला था कि सेवन्थ पे कमीशन जिनको मिलेगा वो साढ़े चार बजे तक बैठेंगे, लेकिन हमारे एनआरएचएम एम्प्लॉयज़ को साढ़े चार बजे तक बिठाया जाता है और जो ढाई दिन का मतलब ये जो सैलरी देते हैं उनको संडे को आना है, लेकिन एनआरएचएम एम्प्लॉयज़ को भी बुलाया जाता है, जहाँ कोई नहीं जाता वहाँ एनआरएचएम एम्प्लॉयज़ काम कर रहा है।
हम्म। जी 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 सर जी।
तो फिर ऐसा भेदभाव क्यों, क्यों हमारे को इतना टॉर्चर किया जा रहा है? कहीं ऐसा ना हो, क्योंकि कुछ लड़कियां ऐसे बोल रही हैं हम भैया मिट्टी का तेल फेंक देंगे, मैंने उनको कहा है ऐसा नहीं करना है, हमने क्या जरूरत है ये करने की, लेकिन मेरी भी कोई, मैं किस किस को समझाऊंगा जाके।
जी, जाहिर सी बात है, लेकिन आपको ये उन लोगों को भी समझाना पड़ेगा क्योंकि इसका हल तो नहीं है। लेकिन अब प्रशासन को और राज्यपाल महोदय जो जाने जाते हैं अपने एक अच्छे कार्य के लिए, जिन्होंने कई ऐसे काम किए जम्मू कश्मीर में आके कि जम्मू कश्मीर बैंक अगर आरटीई दायरे में लाना, कई ऐसे और भी कई वहाँ जो घोटाला हुआ था नौकरियों का, इंश्योरेंस का घोटाला था, उन पर उन्होंने एक चेक लगाया। अब हम भी उम्मीद करते हैं राज्यपाल महोदय से कि इनकी जो मांग है वो सुनी जाए और जो लोग अभी टर्मिनेट किया गया है, और क्योंकि इससे एक मैसेज वो जाता है फिर जम्मू के साथ भेदभाव हुआ है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये इनके आंकड़े कह रहे हैं जो प्रशासन की तरफ से जारी किए गए आंकड़े हैं। ठीक है ना सर, मैंने ये सही कहा ना? क्योंकि हम लोग खुद नहीं कह रहे हैं, ये एक बार फिर से ये एक प्रूफ है, ये एक तथ्य है कि अक्सर सुना जाता था पीएससी की तरफ से जम्मू के साथ भेदभाव किया गया, इतने लोग जम्मू से लिए गए लेकिन कश्मीर से उससे ज़्यादा ले लिए गए, पीएसओ की भर्ती होती है उससे कश्मीर से ज़्यादा लोग ले लिए जाते हैं, लेकिन फिर भी ये एक प्रूफ साबित हो गया। क्या क्या कहेंगे आप इसमें?
जी बिल्कुल। नहीं, ये तो है, भेदभाव तो है। अब जो जैसे हमने बताया ही है आपको, इकतालीस वहाँ के थे, उनको रिवोक किया गया और तीन सौ जो भी था, तीन सौ जितने भी थे हमारे, वो हमारे रिवोक नहीं किए गए।
वही वही चीज़ है ना।
तो ये तो साफ़ है, दिखाई देता है।
चलिए सर, हम तो यही कह सकते हैं, हम तो आ, अपने माध्यम से उन तक आपकी आवाज़ पहुंचा सकते हैं गवर्नर महोदय से, और उनको ये कह सकते हैं कि आ, जो भी इनकी डिमांड है, जो जो लोगों को टर्मिनेट किया गया है उन लोगों को आप फिर से रिवोक करिए। ये मसला कश्मीर वर्सेस जम्मू का नहीं है, ये मसला पूरी रियासत का है, ये मसला स्वास्थ्य सेवाओं का है, क्योंकि स्वास्थ्य सेवाएं अगर बेहतर होंगी तो तभी राज्य की जो तरक्की है वो हो सकती है। शिक्षा, स्वास्थ्य ये एक ऐसे विभाग हैं जहां पर आपको सही से सही, बेहतर से बेहतर जो सेवा है वो देनी होती है। और राज्यपाल महोदय अपने इसी काम के लिए जाने जाते हैं कि वो युवाओं को एक जो बेरोज़गार हैं वो नहीं रहने देते हैं, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने आते आते ही अपना एक छवि दिखाई थी, अपना एक दबदबा दिखाया था कि जो जो गलतियां युवाओं के साथ जिस जिसने धोखा किया था उन्होंने उनको सुधारा और उन चीज़ों को पर अमल लाने के लिए सख्त निर्देश भी दिए। ऐसा हुआ भी, लेकिन क्या वजह है कि ये जो लोग हैं आज दर बदर भटक रहे हैं। 2 महीने करीब ऊपर हो गया इनको अब अपनी स्ट्राइक को भी कॉल ऑफ किए हुए, लेकिन फिर भी इनका जो ऑर्डर्स हैं वो रिवोक नहीं किए जा रहे हैं टर्मिनेशन के। अगर टर्मिनेशन के ऑर्डर रिवोक होते हैं तो स्वास्थ्य सेवाएं ही बेहतर होंगी। इसमें या तो इनका कोई ज़ाती फ़ायदा होने वाला वो तो ऐसा कुछ है नहीं है, क्योंकि जिस तरह से स्वास्थ्य विभाग खुद मानता है, प्रशासन खुद मानता है कि डॉक्टर्स की बहुत ज़्यादा जो कमी है वो हमारी रियासत में है। खैर, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा पर आने के लिए। तो अब हमारा यही है, हम हम भी ये अपील करेंगे राज्यपाल महोदय से कि इस मैटर में हो सकता है उन तक ये बात ना पहुंची हो, अगर पहुंची है तो फिर क्यों नहीं वो इस जो मैटर है, इस मैटर पर अपनी संजीदगी दिखा रहे हैं और इन लोगों के फेवर में जो काम है, जो आदेश है वो दे रहे हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त सुशांत मिश्रा के साथ। नमस्कार।
For advertisements in Channel 1, please contact on 7006444869.